जय हिंद दोस्तों, स्वागत करते हैं इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं Bihar BEd entrance exam online form से रिलेटेड कुछ अपडेट निकल कर आ रही है, उसी के रिलेटेड आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं। दोस्तों वीडियो शुरू से लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर आप बीएड का फॉर्म को अप्लाई किए हुए हैं या सोच रहे हैं अप्लाई करने के लिए, तो टोटल आज के इस वीडियो में कुछ इन्फॉर्मेशन मिलने वाला है। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप पहली बार इस चैनल को विजिट कर रहे हैं और ऐसे ही अपडेट के लिए स्कूल, कॉलेजेस या किसी भी सरकारी जॉब से रिलेटेड अगर आप अपडेट चाहते हैं तो सबसे पहले नीचे जो देखिए रेड बटन होगा उस पर क्लिक करके और जो बगल में बेल आइकन आएगा उसको प्रेस कर लीजिए, ताकि जब भी मैं एक नया अपडेट दूँ तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिले। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं बता दूं कि जो लिंक दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां पे जैसे आप क्लिक कीजिएगा तो कुछ इस तरह के इंटरफेस पे आप आ जाइएगा। सबसे पहले ही यहाँ लिखा गया है कि बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा 2021 के लिए स्नातक एपीयरिंग छात्र नहीं कर पाएंगे ऑनलाइन आवेदन, पढ़िए लेटेस्ट अपडेट या न्यूज़। ठीक, जैसे नीचे आइएगा ड्रैग करके कुछ इस तरह के इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे लिखा हुआ है कि पटना राज्य स्तरीय CET BEd 2021 के लिए ऑनलाइन अप्लाई करने में स्नातक अपीयरिंग यानी कि पार्ट थर्ड वंचित रह जाएंगे। देखिए यहाँ पॉइंट दे दिया गया है कि हजारों छात्र इस बार नहीं कर पाएंगे अप्लाई, विभिन्न यूनिवर्सिटी से बीएड में एडमिशन के इच्छुक ऐसे हजारों छात्र इस बार ऑनलाइन अप्लाई नहीं कर पाएंगे। इन छात्रों को होगा फ़ायदा। तो देख लेते हैं कि किसको फ़ायदा होने वाला है। बता दें कि इसका फ़ायदा पूर्व से स्नातक यानी कि ग्रेजुएशन उत्तीर्ण छात्रों को होगा, क्योंकि स्नातक में किसी भी यूनिवर्सिटी में एक सत्र तो कहीं दो सत्रों में एग्ज़ाम होना बाकी है। मतलब किसी सत्र में, किसी ईयर में फर्स्ट ईयर का मतलब एक ईयर का किसी सत्र में दो ईयर का अभी तक एग्ज़ाम भी नहीं हुआ है। ठीक, बताते चले कि पटना यूनिवर्सिटी के द्वारा किसी तरह के से पिछले सत्र में एग्ज़ाम ले ली गई थी, लेकिन कई ऐसे भी यूनिवर्सिटी हैं जहां पिछले सत्र में भी एग्ज़ाम नहीं हुई थी। देखिए यहाँ लिखा हुआ है कि अप्रैल में होती है वर्तमान सत्र की परीक्षा, वहीं वर्तमान सत्र की एग्ज़ाम जो अप्रैल में होती है वो किसी भी यूनिवर्सिटी में नहीं हुई है। मतलब यहाँ एक नहीं दो सत्रों के छात्र इस बार बीएड में एडमिशन से चुकेंगे, ठीक है। फिर नीचे आइएगा तो यहाँ देखिए, यहाँ पर लिखा गया है कि कटअप जाएगा नीचे, सीट रह सकती है खाली। नोडल बीबी एल एन एम यू के द्वारा अधिक से अधिक सीटें भरने की प्रयास किया जाएगा। ऐसे कटअप काफ़ी नीचे जा सकता है। सी ई टी बी एड 2021 में उत्तीर्ण ज़्यादातर छात्र छात्राओं का एडमिशन होने की उम्मीद है। मतलब पास हुए बीएड में एडमिशन तय है, भले मनपसंद सीट मिलने में थोड़ा परेशानी होगी। बीएड में एडमिशन के लिए तैंतीस हज़ार सीटें, ठीक है, ये भी एक पॉइंट हुआ कि बीएड में तैंतीस हज़ार सीट है, ठीक। आपको बता दें कि बीएड में एडमिशन के लिए तैंतीस हज़ार सीटें हैं। हर वर्ष करीब सवा लाख छात्र ऑनलाइन अप्लाई करते हैं। इस बार करीब अस्सी हज़ार छात्र अप्लाई कर चुके हैं। ये थोड़ा सा और बढ़ेगा, मतलब लाख के आसपास जाएगा। दूसरा कुछ देखिए, यहाँ फिर से एक पॉइंट है कि फिर से बड़ी संख्या में स्नातक एपीयरिंग यानी कि पार्ट थ्री छात्र ऑनलाइन अप्लाई से वंचित रह जाएंगे। पूर्व छात्रों को होगा अधिक मिलेगा मतलब मौका। और लिखा हुआ कि साथ ही इस बार बीएड में सीटों के खाली रहने की पूरी उम्मीद जताई जा रही है कि 25 तक ऑनलाइन आवेदन का अंतिम मौका है। आपको बता दें, यहाँ से देखिए एक और पॉइंट लिखा हुआ है कि आपको बता दें कि 25 मई 2021 से तक बिना लेट फाइन एल एन एम यू की वेबसाइट पर ऑनलाइन अप्लाई कर या किया जा सकता है। लिंक जो है आपको नीचे दे दिया गया है। नीचे आइएगा तो यहाँ लिखा हुआ है कि वहीं लेट फाइन के साथ 25 मई से 28 मई तक अप्लाई कर सकते हैं और इसके अलावा तीस, उनतीस या 30 मई तक एडिट या ऑनलाइन फिर से पेमेंट भी किया जा सकता है। और फिर से एक नया पॉइंट दिया गया है कि 25 जून तक संयुक्त परीक्षा के संभावित। आपको बता दें कि एल एन एम यू के द्वारा की ओर से सी ई टी बी एड 2021 के लिए 21 जून को एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाएगा और वहीं सी ई टी बी एड 2021 यानी कि 15 जून 2021 को संभावित इसका एग्जाम भी हो सकता है। नोडल पदाधिकारी ने यह बताया कि नोडल नोडल पदाधिकारी प्रोफेसर या आपको अशोक कुमार मेहता ने बताया कि कोविड नाइन्टीन से परेशानी हो रही है, वहीं स्नातक एपीयरिंग पार्ट थ्री इस बार शामिल नहीं हो पाएंगे, ठीक है। लेकिन फिर भी बड़ी संख्या में छात्र ऑनलाइन अप्लाई कर रहे हैं, इसका फ़ायदा पूर्व ग्रेजुएशन पास को ही होगा। आप यहाँ से लिखा हुआ देखिए ऑनलाइन अप्लाई, यहाँ से क्लिक here पे क्लिक करके आप आसानी से ऑनलाइन अप्लाई कर पाइएगा। दोस्तों आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कैसा अपडेट लगा और ऐसा ही अपडेट के लिए आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.